हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Gurukul Academy by ANA channel पर। तो आज जो हम लोग अपना चैप्टर है वो शुरू करेंगे साधारण ब्याज। आज जो हम लोग चैप्टर शुरू करेंगे वो साधारण ब्याज। जब तक आपकी क्लासेस कंटिन्यू नहीं होती आप लोगों को यहीं पर वीडियोस मिलेंगी, प्रतिदिन आपको एक वीडियो मिलेगी। आप इसका नोट्स बनाएं, अपने प्रॉपर तरीके से पढ़ाई करें। जो आपका क्लास में कोर्स छूटा था इसे वहीं से हम लोगों ने कंटिन्यू किया है, ठीक। तो देखो, साधारण ब्याज आपको सभी को पता होगा। साधारण ब्याज का जो फॉर्मूला होता है वो होता है मूलधन गुणा दर गुणा समय बट्टे सौ। और मिश्रधन के लिए जो हम लोग अपना फॉर्मूला याद करते हैं वो क्या करते हैं, मिश्रधन बराबर आप कहते हो मूलधन प्लस साधारण ब्याज। यही दो हम लोग बिल्कुल बेसिक से फॉर्मूले यूज़ करते हैं। हम लोग क्या, जब अपना नाइन्थ हाई स्कूल क्लासेस में पढ़ा होगा तो आपने यही दो फॉर्मूले पढ़े होंगे कि साधारण ब्याज बराबर मूलधन गुणा दर गुणा समय बट्टे सौ और मिश्रधन बराबर मूलधन प्लस साधारण ब्याज ही क्या होता है, मिश्रधन होता है। देखो ये दोनों फॉर्मूले भी आप चाहो तो यूज़ कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। इससे भी आपके क्वेश्चन सॉल्व होंगे, लेकिन हम लोग जो यूज़ करेंगे वो थोड़ा इससे हटके यूज़ करेंगे, ठीक। जो हम लोग थोड़ा यूज़ करेंगे वो उससे थोड़ा हटके चीज़ यूज़ करेंगे। तो हम लोग क्या करेंगे, देखो इसको हम लोग करते हैं इरेज। देखो हम लोग जो साधारण ब्याज के लिए यूज़ करेंगे, किसके लिए, साधारण ब्याज के लिए। साधारण ब्याज के लिए जो यूज़ होगा वो होगा दर गुणा समय। आप ये चीज़ याद रखोगे। Simple Interest मतलब आर इंटू टी, यानी आर का मतलब रेट और टी का मतलब टाइम, ठीक। साधारण ब्याज के लिए हम लोग क्या यूज करेंगे, दर गुणा समय, पहली चीज़ तो ये। अब दूसरी चीज़ है जो आप देखोगे वो क्या है, हम लोग मिश्रधन कैसे निकालेंगे, क्या करेंगे, मिश्रधन। तो मिश्रधन के लिए हम यूज करेंगे हंड्रेड प्लस साधारण ब्याज। ये जस्ट आपने पढ़ा है, लेकिन हमने यहाँ मूलधन की जगह कितना मान लिया, सौ, यानी आप लोग हंड्रेड प्लस आर टी, ये होगा मिश्रधन। ये क्या होगा, मिश्रधन।
हम लोग इन दो फॉर्मूलेज को यूज़ करके हम लोग इन पे क्या करेंगे, क्वेश्चंस सॉल्व करेंगे। ठीक, हम लोग क्या होंगे, 80% क्वेश्चन इन्हीं दो सौ चीज़ों सॉल्व करेंगे और जहां आपका बेसिक लगेगा वहां आपको बेसिक बताया जाएगा। ठीक, तो हम लोग करते हैं, आते हैं हम लोग आज के अपने पहले क्वेश्चन पर। ठीक, तो इसके आप नोट्स भी साथ में बनाते चलें, जब आपका ये चैप्टर खत्म हो जाएगा उसके बाद मैं इसकी पीडीएफ जहाँ तक है अपलोड करूँगा। Simple interest type 1। ठीक, तो हम लोग ज़्यादा बड़ी वीडियो नहीं, बहुत छोटी सी वीडियो रखा करेंगे, लगभग 2 या 3 घंटे की मैक्सिमम वीडियो रहे, रहा करेगी आपकी। ये रहा पहला क्वेश्चन, पाँच हज़ार रुपये पर आठ प्रतिशत वार्षिक दर से चार वर्षों का साधारण ब्याज क्या होगा। तो जस्ट मैंने अभी आपको क्या पढ़ाया कि साधारण ब्याज यानी एस आई बराबर क्या होता है, दर गुणा समय। तो दर कितनी है आठ, समय कितना है चार, यानी आठ चौको बत्तीस प्रतिशत। क्या करना है आपको, बत्तीस प्रतिशत का मान निकालना है। किसका, मूलधन का। मूलधन कितना है पाँच हजार। तो आप इसका जब भी ब्याज पूछा जाएगा आप क्या करोगे, पाँच हजार गुणा बत्तीस बट्टे सौ, दो जीरो से दो जीरो, जीरो जीरो, यानी यही क्या आ जाएगा इसका साधारण ब्याज। यही क्या आ जाएगा इसका साधारण ब्याज। आपको बिना पेन कॉपी के भी इसका आंसर निकालना है। आप क्या करोगे, पाँच हज़ार आठ चौको बत्तीस, पाँच हज़ार का बत्तीस परसेंट कितना होता है, सोलह सौ होता है। यही इस प्रश्न का क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। यही इस प्रश्न का क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। ठीक, तो अब हम लोग करते हैं उसके नेक्स्ट क्वेश्चन पर। ठीक, I hope ये समझ में आएगा। बिल्कुल बेसिक सी चीज़ है, आपको एस आई के लिए यूज़ क्या करनी है, आर इंटू टी। ठीक, अब आते हैं हम लोग इसके नेक्स्ट क्वेश्चन पर, इसको हम लोग क्लियर करते हैं। आते हैं हम लोग इसके नेक्स्ट क्वेश्चन पर। और बीच में अगर थोड़ी लाइट अगर इसमें गड़बड़ होती है ना तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है, आप आराम से समझ सकते हो। अब यहाँ देखिए, वह मूल राशि, यहाँ क्या पूछा गया, मूलधन पूछा गया, जो पाँच साल में छः परसेंट प्रतिवर्ष की दर से साधारण ब्याज कितना मिलता है, साठ रुपये। कितना मिलता है, साधारण ब्याज। अभी जस्ट मैंने पढ़ाया साधारण ब्याज का फॉर्मूला क्या होता है, दर गुणा समय। तो छः पंचे आपको हो गए तीस, और यहाँ आपको साधारण ब्याज का मान भी दिया कितना है, साठ। तो क्वेश्चन वाली वैल्यू, वैल्यू किसकी, चाहिए, ठीक। तो जो ये वैल्यू होगी ये होगी क्वेश्चन वाली, जो प्रश्न में वैल्यू दी जाएगी ये। अब प्रश्न में Simple Interest कितना दिया आप कहोगे साठ, मैं कहूँगा आपका साधारण ब्याज कितना निकला, आप कहोगे तीस, मैं कहूँगा प्रतिशत के लिए यानी मूलधन के लिए कितना सौ, जीरो से जीरो, तीन दो नीचे, यानी आंसर कितना आ जाएगा इसका दो सौ। इस प्रश्न का आंसर कितना आ जाएगा दो सौ, इस प्रश्न का आंसर आ जाएगा। ठीक, अब आते हैं हम लोग इसके नेक्स्ट क्वेश्चन पर, तो इसको हम लोग करते हैं रब, आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर थ्री पर। I hope समझ में आ रहा हो, कुछ ज़्यादा हार्ड क्वेश्चंस नहीं है, बिल्कुल इजी से क्वेश्चंस हैं। इस क्वेश्चन को आप खुद लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। मैं ये कहता हूँ कि एक व्यक्ति का साधारण ब्याज बारह प्रतिशत वार्षिक दर से एक बैंक से ऋण लिया गया, तीन साल बाद उसे चौवन सौ रुपये ब्याज देना पड़ा, उसके द्वारा उधार ली गई राशि। तो देखो सबसे पहले तो ये देखो कि आपको क्वेश्चन में मान क्या दिया गया, तो चौवन सौ जो मान है वो क्या है, ब्याज है। तो मैं कहूँ आपका ब्याज कितना होगा, आप सीधा क्या करोगे बारह तिया छत्तीस, आप क्या करोगे बारह तिया छत्तीस, और क्वेश्चन में ब्याज कितना दिया आपको होगे चौवन सौ, मैं कहूँगा चौवन सौ वैल्यू किसकी आपको होगी छत्तीस की। मैं कहूँगा किसका मान चाहिए, आपको होगे हंड्रेड का, नौ छिक्के चौवन, नौ चौको छत्तीस, या आप जिसके पाड़े से काटना चाहो उसके पाड़े से काट ले, तो दो दूनी चार, दो तिया छः, दो एक दो, दो पंचे दस, पाँच तिया पंद्रह और तीन जीरो। यही इस प्रश्न का क्या आ जाएगा आंसर, यानी इसका आंसर कितना होगा पंद्रह हजार रुपये। यानी उसके द्वारा उधार ली गई राशि कितनी थी, पंद्रह हजार रुपये उसके द्वारा उधार ली गई राशि थी। ठीक, तो इसको भी हम लोग क्या करते हैं, रब करते हैं। आते हैं हम लोग इसके नेक्स्ट प्रश्न पर, क्वेश्चन नंबर फोर पर। देखो, मेरी पाँच प्रतिशत वार्षिक दर से साधारण ब्याज पर उधार ली गई एक निश्चित धनराशि में चार साल का मिश्रधन एक हजार बीस रुपये हो जाता है, उधार ली गई राशि ज्ञात करें। अब यहाँ आपको देखो, यहाँ इस चीज़ का यूज़ बहुत ज़्यादा होगा, जो हंड्रेड वाला मेथड है यहाँ सबसे अच्छा इस प्रश्न का यूज़ करने को लिए मिलेगा हमें। यहाँ जो एक हज़ार बीस दिया, ये आपका क्या दिया है, मिश्रधन। आपको पता है जो एक हज़ार बीस रुपये जो हमें दिए गए हैं ये क्या दिया है, मिश्रधन दिया। तो मैंने आपको मिश्रधन निकालने के लिए क्या बोला था, मैंने कहा था दर गुणा समय। अब दर के लिए लिखना नहीं है, पाँच चौको बीस, ये हो गया ऐसा ही। मैंने बोला था मिश्रधन निकालने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपने कहा था, मैंने कहा था हंड्रेड में जोड़ देना, तो हंड्रेड में अगर बीस जोड़ेंगे तो मिश्रधन कितना हो गया एक सौ बीस। और प्रश्न में भी मिश्रधन कितना दिया है वन जीरो टू जीरो, वैल्यू किसकी हो गई एक सौ बीस की वैल्यू हो गई, किसकी हो गई एक सौ बीस की। मैं कहूँगा मान निकालें किसका हंड्रेड, मूलधन कितना होगा हंड्रेड, जीरो से जीरो। अब चार के पाड़े से काट लें तीन, तीन से तीन चौका बारह, तीन त्रिका नौ, तीन चौका बारह, चार एकन चार, पच्चीस, पच्चीस का मल्टीप्लाई करना है इसमें, ठीक। पच्चीस का क्या करना है मल्टीप्लाई, तो पच्चीस चौको सौ, हासिल दस, पच्चीस तिया पचहत्तर और दस आपको हो गए पचासी। यानी इस प्रश्न का आंसर कितना आ जाएगा ए, यानी उसका चार साल बाद मिश्रधन एक हज़ार बीस हो जाएगा, तो वह राशि कितनी होगी आपको हो गए आठ सौ पचास रुपये। कितनी आठ सौ पचास रुपये वह इसकी राशि होगी, ठीक। तो इसको भी हम लोग करते हैं, रब करते हैं, आते हैं हम लोग इसके नेक्स्ट क्वेश्चन पर। I think question number five होगा। क्वेश्चन नंबर क्या हुआ फाइव होगा। देखो इसमें क्या पूछा गया, अब देखो आपके ऊपर इसके हम डायरेक्ट भी लगा सकते थे, लेकिन डायरेक्ट लगाने में एक प्रॉब्लम हो जाती है कि अगर जब भी आप डायरेक्ट लगाने की कोशिश करो तो जो साधारण ब्याज लेना है वो ना आप एक साल का लेना पड़ता है। तो हम सीधा सीधा लिख के आराम से करते हैं। मैं कहता हूँ साधारण ब्याज कितना आपको हो गया दो सौ बावन। अब साधारण ब्याज का फॉर्मूला लगाएंगे, मैंने कहा साधारण ब्याज दो सौ बावन, मैं कहूँगा मूलधन कितना, मैं कहूँगा सोलह सौ, समय दो वर्ष तीन माह। तो मैंने आपसे क्या कहा है कि टाइम हमेशा जब भी Simple Interest में ले चलेगा तो वो वार्षिक चलता है। क्या चलता है वार्षिक। तो मैं कहूँगा दो वर्ष तीन माह, तो इस तीन माह को मैं वर्ष में बनाऊंगा तो कितने का भाग तीन का, तीन एक तीन, तीन चौको बारह, चार दूनी आठ और एक नौ बट्टे चार वर्ष। यानी दो वर्ष का मतलब क्या हो गया नौ बट्टे चार वर्ष। तो यहाँ हम क्या लिखेंगे नौ इंटू रेट पूछी गई तो आर लिखेंगे बट्टे ये चार नीचे आ जाएंगे और यहाँ क्या होता है सौ, यानी साधारण ब्याज बराबर मूलधन गुणा दर गुणा समय बट्टे सौ। अब हमें बस इसकी कैलकुलेशन करनी है। चार एकन चार, चार चौको सोलह, चार एकन चार, चार छिंके चौबीस, चार तिया बारह, नौ एकन नौ, नौ सत्ते तिरसठ, यानी आर बराबर जो आंसर आएगा वो कितना आएगा सात प्रतिशत। आर बराबर आंसर इसका कितना आ जाएगा सात प्रतिशत, ठीक। ये तो है इसका बेसिक। अगर आपको डायरेक्ट लगाना था तो आप क्या करेंगे दो वर्ष नौ, दो वर्ष तीन महीने यानी नौ बट्टे चार वर्ष, कितने नौ बट्टे चार वर्ष, तो दो सौ बावन बट्टे नौ बट्टे चार।
नौ बट्टे चार, ठीक। या एक काम करो, दो सौ बावन से नौ बट्टे चार वर्ष का ब्याज दो सौ बावन हुआ। मैं कहूँ एक वर्ष का ब्याज, तो आप क्या करोगे, इसको हम लोग काट के ना एक साल का ब्याज निकाल लेंगे। किसका, एक साल का हम लोग ब्याज निकाल लेंगे। वैसे ये बेसिक ही अच्छा रहेगा, लेकिन फिर भी आप इस तरीके से अगर लगाना चाहते हो तो लगा सकते हो, ठीक। तो नौ दूनी अठारह और नौ अट्ठे बहत्तर, ठीक। एक साल का ब्याज कितना मिला आपको हो गए एक सौ बारह। एक साल का ब्याज कितना मिला, एक सौ बारह। कहाँ से, सोलह सौ से। कहाँ से, सोलह सौ से। और प्रतिशत के लिए सौ, दो जीरो से दो जीरो, सोलह सत्ते, आप कहोगे एक सौ बारह, तब भी आंसर कितना आएगा, सेवन प्रतिशत आएगा। ये है फर्स्ट, ये है सेकंड। आपको जिससे भी सुटेबल लगे आप उससे इसका यूज़ कर लेना, ठीक। तो हम लोग अब चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर, या आप नेक्स्ट टाइप पर। ये था आपका टाइप वन, ये क्या था आपका टाइप वन थे ये सारे प्रश्न। अब आते हैं हम लोग टाइप टू पर, तो इसको भी हम लोग क्या करते हैं, रब करते हैं। आते हैं हम लोग इसके इस चैप्टर के टाइप टू पर। इसमें काफ़ी टाइप्स हैं, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं, ईजिली आराम से हम लोग धीरे धीरे सीख के करते चलेंगे। हाँ, ये प्रश्न थोड़ा सही होते हैं, इसको आप बहुत तरीके होते हैं इसको लगाने के, हम लोग बेसिक समझेंगे। मैं कह रहा हूँ कोई राशि साधारण ब्याज की दर से दस साल में दोगुनी हो जाती है। मैं कहता हूँ एक रुपये थे, कितने हो गए, दो। मैं कहूँ कितने टाइम में, आप कहोगे दस साल में। कितने साल में, दस साल। तो मैं कहूँगा एक रुपये थे, दो रुपये हो गए, कितने साल लगे, आप कहोगे दस साल। मैं कहूँगा ब्याज कितना मिला, आप कहोगे एक रुपये। मैं कहूँ एक रुपये दस साल में दो रुपये हो गए, तो ब्याज कितना मिला, आप कहोगे एक रुपये। मैं कहूँगा मूलधन कितना है, तब भी आप क्या कहोगे एक रुपये। ये सा, ये ब्याज हो गया, ये मूलधन हो गया। मैं कहूँगा समय कितना, आप कहोगे दस साल। मैं कहूँगा दर पूछी गई है और बट्टे सौ, तो जीरो से जीरो, आर बराबर आंसर कितना आएगा, दस प्रतिशत। आर बराबर आंसर कितना आ जाएगा इसका, दस प्रतिशत। आप चाहें तो इसमें एक दोगुनी है, चाहे आप दो मान लो, चार मान लो, पचास मान लो, सौ मान लो, कोई दिक्कत नहीं, आंसर यही रहेगा इस प्रश्न का, ठीक। आंसर क्या रहेगा, यही रहेगा इस प्रश्न का। तो इसको भी हम लोग क्या करते हैं, रब करते हैं। आते हैं हम लोग इसके नेक्स्ट प्रश्न पर।
प्रश्न नंबर सेवन, ठीक, ये रहा प्रश्न नंबर सेवन। कोई राशि कितने वर्ष में छः प्रतिशत वार्षिक साधारण ब्याज की दर से चार गुनी हो जाएगी? तो मैं क्या कहता हूँ, मेरी राशि एक थी, कितनी गुनी हो गई? आप कहोगे चार गुनी। कितनी दर थी? मैं कहूँगा छः प्रतिशत दर थी। कितनी? कहूँगा एक रुपये छः प्रतिशत दर से चार हो गए तो ब्याज कितना मिला? आप कहोगे तीन रुपये। तो मैं सीधा क्या करूँगा, साधारण ब्याज का फॉर्मूला, साधारण ब्याज बराबर मूलधन कितना था एक, मूलधन कितना था एक, ये हो गया मूलधन, ये हो गया आपका मिश्रधन, और ये जो आपका हुआ ये क्या हुआ ब्याज, ये क्या हुआ ब्याज। तो साधारण ब्याज मूलधन एक, दर कितनी है छः, मैं कहूँगा समय कितना आप कहोगे टी, मैं कहूँगा बट्टे सौ, तीन एक तीन, तीन दूनी छः, दो से ये खत्म पचास बार, यानी टी बराबर आंसर कितना आ जाएगा पचास वर्ष। टी बराबर आंसर कितना आ जाएगा इस प्रश्न का पचास वर्ष। यही इस प्रश्न का क्या होगा उत्तर होगा। ठीक, आई होप आपको समझ में आ रहा होगा, कोई दिक्कत नहीं, बिल्कुल इजी से क्वेश्चन, धीरे धीरे करके हम लोग लेवल आगे बढ़ाते चलेंगे। तो इसको हम लोग करते हैं रब, आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर एट पे। हाँ, यहाँ से थोड़ा प्रश्न अच्छे हैं तो इनको थोड़ा ध्यान से समझना आपको। ठीक, प्रश्न क्या कह रहा है कि एक धनराशि पर साधारण ब्याज उस राशि का चार बट्टे पच्चीस है, यदि वर्षों की संख्या वार्षिक दर प्रतिशत के बराबर हो तो प्रतिवर्ष की दर, देखो दर और समय का मान क्या आएगा बराबर ही आएगा। अब यहाँ इस चीज़ को समझना है, यहाँ बहुत लोग बहुत जल्दी गलती कर देते हैं। ठीक, तो यहाँ देखो समझना क्या है, साधारण ब्याज उस राशि का, तो यहाँ मैं बिल्कुल सिंपल सा लिखूंगा साधारण ब्याज, साधारण ब्याज राशि का, और का का मतलब गुणा, चार बट्टे पच्चीस है, क्या है चार बट्टे पच्चीस है। तो इस राशि को मैं इधर लेके आ जाऊं तो यह क्या हो गया साधारण ब्याज हो गया, ये बट्टे क्या आएगी नीचे राशि बराबर कितना चार बट्टे पच्चीस, यानी राशि कितनी आ गई पच्चीस और ब्याज कितना आ गया चार, और वर्षों की संख्या और दर का मान क्या है बराबर है। तो अब हम क्या कर सकते हैं साधारण ब्याज का फॉर्मूला लगाते हैं। तो साधारण ब्याज बराबर क्या है चार, मूलधन कितना आया पच्चीस, जो राशि होगी वही क्या होगा मूलधन, दर और समय बराबर है, हम इनको दोनों को एक्स एक्स मान लेते हैं, बट्टे सौ, पच्चीस एकन पच्चीस, पच्चीस चौको सौ, एक्स गुणा एक्स यानी एक्स स्क्वायर और चार चौको सोलह, तो एक्स बराबर मान कितना आ गया आपको हो गई चार प्रतिशत। एक्स बराबर मान कितना आ गया चार प्रतिशत। यही इस प्रश्न का क्या आएगा आंसर आ जाएगा। आपको जो मेन चीज़ ध्यान देनी है वो इतनी चीज़ पे। बहुत से बच्चे इसे डायरेक्ट भी कर लेंगे, बहुत से को ये दिक्कत होती है कि कौन सी राशि किसका हुआ, तो उसके लिए आप क्या करोगे, प्रश्न को पढ़ोगे, यानी ये क्या क्या रहा है और उसी हिसाब से इसको आप निकालोगे। ठीक, तो इसको भी हम लोग क्या करते हैं, रब करते हैं। आते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर नाइन पर। ठीक, क्वेश्चन नंबर नाइन देखो, साधारण ब्याज की एक निश्चित दर पर, निश्चित दर पर एक बट्टे चार भाग में, निश्चित दर के एक बट्टे चार भाग में एक राशि इकतालीस बट्टे चालीस हो जाती है। ठीक, अब यहाँ देखो, इस चीज़ को पहले समझना है आपको, इस चीज़ को आपको ध्यान देना है। साधारण ब्याज की एक निश्चित दर पर एक बट्टे चार भाग में एक धनराशि इकतालीस बट्टे चालीस हो जाती है, प्रतिवर्ष ब्याज की दर ज्ञात करें। यहाँ थोड़ा मिसप्रिंट है, टाइम यहाँ तक ये एक बट्टे चार भाग है, ये उसका टाइम के अपोजिट दिया है। ठीक, तो देखते हैं, चलो मैं कह रहा हूँ अगर वो साधारण ब्याज कितना होगा, मूलधन अगर चालीस है तो ये कितनी हो गई आपको हो गई इकतालीस, कितनी हो गई इकतालीस। अगर मैं इसकी, अब यहाँ समझना, ये चालीस से कितनी हो गई इकतालीस, ये पहली चीज़ है कि धनराशि इकतालीस बट्टे चालीस हो जाती है, यानी धनराशि पहले चालीस थी और चालीस इकतालीस हो गई। इसको देखो कैसे किया मैंने, कहा एक, एक से ये कितनी हो गई इकतालीस बट्टे चालीस, तो मेरे चालीस इधर आ गया यानी चालीस से इकतालीस। ठीक, ये हो गई। तो अब यहाँ क्या कह रहा है, निश्चित दर पर एक बट्टे चार भाग में, निश्चित दर के एक बट्टे चार भाग में, यानी दर मैंने मान ली चार एक्स, दर कितनी मान ली मैंने चार एक्स, ठीक, और समय मान लिया मैंने कितना एक्स, यानी यहाँ थोड़ा मिसप्रिंट है, ये कह रहे हैं एक समय जो है दर के एक बट्टे चार भाग पर, ठीक। तो ये दर होगी चार एक्स, समय कितना हो गया एक्स। यहाँ से ब्याज कितना मिला आपको हो गए एक, मूलधन कितना था आपको हो गए चालीस, समय एक्स, दर चार एक्स बट्टे सौ, बट्टे कितना सौ। क्वेश्चन में कुछ मिसप्रिंट है, कोई दिक्कत नहीं, देखते हैं। जीरो से zero, I think one minute, question में कुछ मिसप्रिंट है, मैं ज़रा चेक कर लेता हूँ क्वेश्चन। तो देखो क्वेश्चन में यहाँ थोड़ा गड़बड़ लिखा हुआ है, इसलिए इसका आंसर गलत हो रहा है, बस थोड़ा सही कर लेते हैं इसको। यहाँ जो चीज़ लिखी है वो यहाँ लिखी है कि निश्चित दर पर एक वर्ष के एक बट्टे चार भाग पर, क्या लिखा है, एक वर्ष के एक बट्टे चार भाग पर एक धनराशि इकतालीस से चालीस हो जाती है, तो प्रतिवर्ष ब्याज की दर क्या है, ठीक। अब इस प्रश्न को करेंगे, थोड़ा क्वेश्चन में मिसप्रिंट, टाइपिंग में मिसप्रिंट हुई थी इसको लिखने में। अब देखो राशि चालीस थी, कितनी हो गई इकतालीस, मैं कहूँगा कितना ब्याज, आप कहोगे एक, मूलधन कितना, मैं कहूँगा चालीस, वर्ष के कितने भाग, आप कहोगे एक, और मैं पूछूं दर मान कितना, तो एक चार तो नीचे आएगा, एक बट्टे चार इंटू सौ, तो जीरो से चार से चार, जीरो से जीरो, यानी आर बराबर जो आंसर आएगा वो इसका कितना आ जाएगा दस प्रतिशत आ जाएगा। आर बराबर आंसर कितना आ जाएगा इसका दस प्रतिशत, आर बराबर आंसर इसका दस प्रतिशत, यानी पहला ऑप्शन। वो थोड़ा यहाँ लिखने में गलती हुई, निश्चित दर पर एक वर्ष के एक बट्टे चार भाग में, ठीक, ये प्रश्न था, तो इसका आंसर कितना आ जाएगा दस प्रतिशत। तो इसको भी हम लोग क्या करते हैं, रब करते हैं, आते हैं हम लोग आज इसके नेक्स्ट प्रश्न पर, ठीक, जो कि है क्वेश्चन नंबर दस। देखो ये भी बिल्कुल इजी सा क्वेश्चन है, क्या करना है देखो, एक वर्ष बाद मिश्रधन और मूलधन, यानी मूलधन दस और मिश्रधन बारह, तो मैं कहूँगा मूलधन दस मिश्रधन बारह, मैं कहूँगा ब्याज कितना, तो आप कहोगे दो, मैं कहूँगा मूलधन कितना, आप कहोगे दस, मैं कहूँगा वर्ष कितने एक, मैंने पूछी क्या दर बट्टे आर यानी सौ, जीरो से जीरो, आर बराबर आंसर कितना बीस प्रतिशत, आर बराबर आंसर कितना बीस प्रतिशत। इस प्रश्न का क्या आ जाएगा उत्तर आ जाएगा। बिल्कुल इजी से क्वेश्चन है, बिल्कुल बेसिक से आपकी यहाँ से क्लास से शुरू करते हैं, वैसे ही बिल्कुल बेसिक से ही आपको हम लोग पढ़ा रहे हैं, ठीक। तो इसको भी हम लोग क्या करते हैं रब करते हैं, आते हैं आज हम लोग आज के नेक्स्ट प्रश्न पर, ठीक, क्वेश्चन नंबर इलेवन।
प्रश्न अच्छा है ये, बहुत आता भी है exam में। साधारण ब्याज राशि का एक बट्टे नौ, तो ऐसा ही ऊपर राशि नीचे एक बट्टे नौ, ठीक, एक बट्टे नौ है, ये हो गया। तो यानी साधारण ब्याज कितना, एक, मैं कहूँगा राशि कितनी नौ, और समय और दर का मान क्या है बराबर, तो मैं कहूँगा एक्स गुणा एक्स बट्टे सौ, तो मैं कहूँगा एक्स स्क्वायर बराबर आप कहोगे सौ बट्टे नौ, यानी सौ ये यहाँ पहुँच गया और नौ इसके नीचे आ जाएगा। तो एक्स का मान अगर मैं कहूँ आप कहोगे दस बट्टे तीन, मैं कहूँगा ये तीन सही एक बट्टे तीन प्रतिशत, आंसर कितना आ जाएगा तीन सही एक बट्टे तीन प्रतिशत, यानी कौन सा आंसर सही होगा, सी ऑप्शन सही होगा। कौन सा ऑप्शन सही सही होगा, सी। तो इसको भी हम लोग क्या करते हैं, रब करते हैं। आते हैं हम लोग आज के नेक्स्ट प्रश्न पर, जो कि क्वेश्चन नंबर क्या है, बारह। ये भी सेम उसी तरीके का क्वेश्चन है, ठीक, सेम जस्ट प्रीवियस लगाया, सेम उसी प्रकार का ये क्वेश्चन है। तो देखो इसको क्या करना है, किसी राशि का साधारण ब्याज, अब आप क्या करोगे डायरेक्ट है क्या है साधारण ब्याज, राशि का कितना है चार बट्टे नौ, तो क्या हुआ साधारण ब्याज चार हो गया, राशि कितनी होगी नौ हो गई, समय और दर का मान क्या है बराबर है, यानी बट्टे कितना हो गया सौ, यानी ये चार का गुणा इधर, ये इधर गए सौ, तो ये कितने हो गए चार सौ, और ये नौ जब नीचे आएंगे तो नौ, और x गुणा x कितना हो जाएगा एक्स स्क्वायर। मैं कहूँगा x का मान चाहिए आपको, तो चार सौ का वर्गमूल कितना होगा बीस, और नौ का वर्गमूल कितना होगा तीन। इसको अगर हम डिवाइड करेंगे तो तिछिंग अठारह, हासिल कितनी बची दो बट्टे तीन प्रतिशत, यानी यही इस प्रश्न का क्या आ जाएगा उत्तर आ जाएगा, ये इस प्रश्न का क्या आ जाएगा उत्तर, ठीक। तो आज के लिए हम लोग क्या करते हैं इतना ही रखते हैं, ठीक है, और मिलते हैं हम लोग कल, ठीक। जब तक आपका क्लासेस स्टार्ट नहीं हो रही हैं तब तक आपको यहीं एक पंद्रह बीस तीस पच्चीस मिनट की जितने की भी वीडियो होगी और जितने भी टाइप्स होंगे वो आपको यहाँ करवा दिया जाएगा, ठीक। तो इस चैनल को अब आपको क्या करना है, इसको ज़्यादा से ज़्यादा Share करो अपने दोस्तों के साथ, जो भी आपके पढ़ने वाले दोस्तों उनको Share करते रहो, ठीक। और आपको क्लास पर डे एक ये मिला करेगी सुबह के टाइम पर आपको लगभग नौ साढ़े नौ के टाइम पर आपको ये अपलोड हुआ करेगी, या दस बजे के अराउंड। और एक क्लास आपको शाम को मिला करेगी जीएस की, जहाँ मैं कुछ फिजिक्स अदर Subjects के एमसीक्यू लेके शाम को एक वीडियो आपको बनाएंगे। वहाँ आप अपनी जीएस की तैयारी देखते रहना कि आपको कितना आता है, और उससे आपकी साथ साथ में तैयारी भी होती रहे। तो वो वीडियो मिनिमम दस बारह मिनट की बना करेगी, ठीक। तो मिलते हैं हम लोग कल, तब तक के लिए घर पे रहें, सुरक्षित रहें और अपनी पढ़ाई जारी रखें।